हम डॉक्टर तई को दूसरे डॉक्टर से बात करते हुए देखते हैं। डॉक्टर तई कहता है, आपको ध्यान रखना होगा कि डॉक्टर क्योंगजू और ऑपरेशन रूम के बाहर किसी को भी इसके बारे में पता ना चले, क्योंकि आज का टेस्टिंग बहुत ही कॉन्फिडेंशियल है। दूसरे डॉक्टर कहते हैं, क्या हम लीगन को नहीं बताएंगे कि ये टेस्ट क्या है? डॉक्टर तई कहता है, उसकी फैमिली मेंबर्स ने ऑलरेडी कंसेंट पेपर साइन कर दिया है तो उसको बताने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ भी हुआ तो मैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लूंगा, आप लोग चिंता मत करिए। दूसरी डॉक्टर कहती है, अगर इसके बारे में हमारे सुपीरियर को पता चल गया तो? डॉक्टर तई कहता है, मैंने ऑलरेडी उनसे बात कर ली है और उन्होंने ही ये टेस्ट करने को कहा है। फिर हमें कुछ देर पहले का सीन दिखाया जाता है जब डॉक्टर तई डायरेक्टर से बात कर रहा था। डायरेक्टर कहते हैं, तुम Bad Memory Eraser रिसर्च में न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट का भी नाम डालने का प्लान कर रहे हो। इस रिसर्च पर साइकाइट्रिस्ट और न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट दोनों ने मिलकर काम किया था। वैसे देखा जाए तो तुम्हारी बात गलत नहीं है, हमारे न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट को भी ज्यादा क्रेडिट मिलना चाहिए, तो तुम इसके काम पर लग जाओ। लीगन जब अपने रूम में जा रहा होता है तो उसके पास एक नर्स आती है और उसको ऑपरेशन रूम में लेकर आती है। लीगन डॉक्टर से पूछता है कि डॉक्टर क्योंगजू कब तक आएगी? डॉक्टर कहती है, हमने उसको इन्फॉर्म कर दिया था पर कुछ जरूरी काम की वजह से वो नहीं आ सकती। लीगन थोड़ा उदास हो जाता है और सोचने लगता है कि डॉक्टर तई के साथ टाइम बिताने के लिए क्योंगजू ने अपने पेशेंट का इलाज करना जरूरी नहीं समझा। टेस्टिंग से पहले एनेस्थीसिया देकर लीगन को बेहोश किया जाता है, पर बेहोश होने से पहले वो डॉक्टर तई को उसी ऑपरेशन रूम में देखता है, जिससे वो सोच में पड़ जाता है कि डॉक्टर तई तो यहाँ पर है तो क्योंगजू को कौन सा इंपॉर्टेंट काम है। लीगन बेहोश हो जाता है तो उसके ऊपर टेस्टिंग शुरू कर दिया जाता है। वही हम क्योंगजू को स्मॉल मीटिंग रूम में देखते हैं। उसने पूरे रूम को बहुत ही अच्छे से डेकोरेट कर दिया होता है ताकि जब वहाँ पर डॉक्टर तई आएगा तो वो उसको प्रपोज करेगी। क्योंगजू उसको कॉल करती है तो डॉक्टर तई का लीगन के ऊपर टेस्टिंग खत्म हो गया होता है, तो वो बताता है कि वो पहुंच रहा है। क्योंगजू डॉक्टर तई का इंतजार करने लगती है, तभी उसी रूम के पास से डॉक्टर तई गुजरता है, जिससे वो सोचने लगती है कि वो अंदर क्यों नहीं आया, आखिर वो जा कहाँ रहा है। तो वो बाहर आती है और उसका पीछा करती है। वो डॉक्टर तई को डॉक्टर यू के साथ देखती है और उनकी बातों से क्योंगजू को पता चल जाता है कि वो दोनों सीक्रेटली डेट कर रहे हैं। डॉक्टर तई अपनी गर्लफ्रेंड से कहता है, मैं स्मॉल मीटिंग रूम होकर आता हूँ, मैं क्योंगजू को हाई भी कह दूंगा और वहाँ पर मेरा जैकेट है वो भी ले लूंगा। ये सुनते ही क्योंगजू जल्दी से उस रूम में पहुंचती है और सारा डेकोरेशन खराब करने लगती है। डॉक्टर तई अंदर आने ही वाला होता है तो क्योंगजू डोर लॉक कर देती है, पर डॉक्टर तई को पासवर्ड पता होता है तो वो डोर अनलॉक कर लेता है। पर तभी उसकी गर्लफ्रेंड नाराज होकर जाने लगती है तो डॉक्टर तई अंदर नहीं जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ वहां से चला जाता है। क्योंगजू बाल बाल बच गई, अगर डॉक्टर तई अंदर आ जाता तो ये उसकी लाइफ की सबसे बड़ी एम्बैरेसिंग मोमेंट बन जाता। डॉक्टर तई किसी और को पसंद करता है, इस बारे में सोचकर वो बहुत ज्यादा सैड हो जाती है। तभी वहां पर लीगन आता है और रूम की हालत देखकर उसको सब कुछ समझ आ जाता है। तो वो कहता है, तुम इतनी बेवकूफ क्यों हो, जाकर उससे बात करो और मन करे तो उसको जोर का थप्पड़ भी मारना। क्योंगजू कहती है, इसमें डॉक्टर तई की कोई गलती नहीं है, मुझे ही गलतफहमी हो गई थी, मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा है और बहुत फ्रस्ट्रेटेड भी हूँ क्योंकि मैं रो भी नहीं सकती। मैंने तुम्हें बताया ही था कि जब भी मैं रोती हूँ मुझे नींद आने लगती है। तो लीगन कहता है, तुम खुद को बेवकूफ बना रही हो, तुम एक साइकाइट्रिस्ट हो पर खुद के फीलिंग्स के साथ ही ऑनेस्ट नहीं हो। ये सुनकर क्योंगजू कहती है, क्या तुम जानना चाहते हो कि मैं अभी कैसा फील कर रही हूँ? मेरे बारे में चिंता करना बंद कर दो, मैं तुम्हारे बारे में ऐसा फील करती हूँ। तो लीगन कहता है, टफ बनने का नाटक करना बंद करोगी? क्योंगजू कहती है, तुम मेरे पीछे आना बंद कर दो।
तो लीगन कहता है, अगर मैंने तुम्हारा पीछा करना छोड़ दिया तो क्या तुम टफ बनने का नाटक करना छोड़ दोगी? क्योंगजू हाँ कहती है तो लीगन वहाँ से चला जाता है। काम के बाद जब क्योंगजू घर जा रही होती है तो रास्ते में बैठकर वो काफी रोने लगती है। लीसिन लीगन से मिलने हॉस्पिटल जा रहा होता है तो वो उसको देख लेता है। लीसिन उसके पास आता है और पूछता है, तुम ठीक तो हो ना? उसको रोते देखकर लीसिन को अच्छा नहीं लगता है। वहीं डॉक्टर तई अपनी गर्लफ्रेंड के साथ कार में बैठा होता है तो लीगन उसको बाहर निकालता है और उसका कॉलर पकड़कर गुस्से में कहता है, जो चीज मेरी है उसे फिर कभी टच मत करना, समझे, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। क्योंगजू लीसिन के कार में बैठी होती है और लीसिन उसके लिए कॉफी लेकर आता है। क्योंगजू को कार में ब्रेसलेट मिलती है तो वो लीसिन को दे देती है, जिससे उसको समझ आ जाता है कि सयान उससे झूठ नहीं बोल रही थी। लीसिन से बात करने के बाद क्योंगजू अब थोड़ा अच्छा फील करने लगती है। क्योंगजू उसको आज के लिए thanks कहती है और घर चली जाती है। फिर हम लीसिन को घर पर देखते हैं, वो क्योंगजू के बारे में सोच रहा होता है और काफी खुश हो रहा होता है। अगले दिन हम क्योंगजू को हॉस्पिटल में देखते हैं। वो नर्स से पूछती है कि आज का मेरा सभी अपॉइंटमेंट्स खत्म हो चुका है ना? नर्स कहती है हाँ, अब कोई भी अपॉइंटमेंट्स नहीं है। वैसे आज आप कुछ ठीक नहीं लग रही है, कहीं आप बीमार तो नहीं है? क्योंगजू कहती है नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उसी वक्त डॉक्टर यू काम पर आती है तो क्योंगजू देखती है कि उसने एफिल टावर वाला गोल्ड का नेकलेस पहना है। डॉक्टर यू आज लेट से काम पर आई पर क्योंगजू उससे कुछ नहीं कहती और चली जाती है। कुछ देर बाद नर्स आकर क्योंगजू को बताती है कि एक प्रॉब्लम हो गई है और वो लीगन के बारे में उसको बताने लगती है। हॉस्पिटल के डायरेक्टर प्रोफेसर हान और डॉक्टर तई पर गुस्सा कर रहे होते हैं। वो कहते हैं तुम लोगों ने लीगन को डिस्चार्ज कैसे कर दिया, ये बात जानते हुए भी कि हमें उसकी कंडीशन को तीन महीने तक ऑब्जर्व करना है। प्रोफेसर हान कहते हैं उसके पेरेंट्स ने कंसेंट साइन किया है, पर हम लीगन को तो सच नहीं बता सकते ना कि तीन महीने तक उसको हॉस्पिटल में क्यों रहना पड़ेगा जबकि वो पूरी तरह से ठीक है। तभी डॉक्टर तई कहता है मुझे तो ऐसा लगता है कि क्योंगजू और लीगन के बीच झगड़ा हुआ था जिसकी वजह से शायद लीगन डिस्चार्ज होकर चला गया। प्रोफेसर हान काफी हैरान रह जाते हैं कि डॉक्टर तई ऐसा क्यों बोल रहा है। प्रोफेसर हान कहते हैं मैं उसकी फैमिली से बात करूंगा और उनको मनाने की कोशिश करूंगा। तो डायरेक्टर कहते हैं अगर वो नहीं माने तो क्या करोगे, इसमें सारी गलती क्योंगजू की है तो उसे रिसर्च टीम से निकाल दो। ये सुनकर प्रोफेसर शॉक्ड जाते हैं और कहते हैं हम उसे कैसे निकाल सकते हैं, इस रिसर्च को उसने ही स्टार्ट किया था। डायरेक्टर उनके सामने एक फाइल रखते हैं और कहते हैं न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट ने जो लीगन पर टेस्ट किया था ये उसका टेस्ट रिजल्ट्स हैं। प्रोफेसर हान कहते हैं आप लोगों ने मुझे बताए बिना लीगन पर टेस्ट किया था। उनको समझ आ जाता है कि डॉक्टर तई को सब कुछ पता था क्योंकि वो डायरेक्टर से मिला हुआ है। डायरेक्टर कहते हैं लीगन जब भी क्योंगजू के साथ होता है तो उसके टेस्ट रिजल्ट इनकंसिस्टेंट आते हैं और ऐसा लीगन की फीलिंग्स की वजह से होता है, इसीलिए क्योंगजू को रिसर्च टीम से निकालना होगा और इस रिसर्च को न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट को सौंप दो। ये सुनकर प्रोफेसर हान काफी शॉक्ड जाते हैं। लीगन अपना खुद का एजेंसी खोल लेता है तो उसके सभी फैमिली मेंबर्स उसको कंग्रेचुलेट करते हैं। अगले सीन में हम क्योंगजू को देखते हैं जो कि डॉक्टर तई से मिलने एक रेस्टोरेंट में आती है। डॉक्टर तई कहता है आज तो तुम काफी ब्यूटीफुल लग रही हो, उस दिन मैं तुमसे मिलने नहीं आ पाया था उसके लिए सॉरी, मैं काफी बिजी था। ये सुनकर क्योंगजू कहती है क्या कहा, तुम बिजी थे? वो गुस्से में ग्लास में रखा पानी उसके चेहरे पर मारती है और कहती है क्या तुम जब भी मुंह खोलते हो क्या झूठी बोलते हो? पर असल में ये सब क्योंगजू का इमेजिनेशन होता है।
क्योंगजू कहती है इधर उधर की बातें करना छोड़ो, सीधे मुद्दे पर आओ। तो डॉक्टर तई कहता है, देखो बात ऐसी है कि लीगन अब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गया है तो तुम्हारे लिए उसके बिहेवियर और कंडीशन को ऑब्जर्व करना बहुत मुश्किल होगा, जिसकी वजह से इस रिसर्च को सस्पेंड भी किया जा सकता है। इसीलिए मैं और डायरेक्टर चाहते हैं कि तुम इस रिसर्च को न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट को सौंप दो। हम इस रिसर्च को बचाने की अपनी पूरी कोशिश करेंगे और इसे कामयाब भी बनाएंगे। देखो तुम्हें अभी इसका जवाब देने की जरूरत नहीं है, तुम इसके बारे में अच्छे से सोचना, फिर हमें बता देना। उसकी बातें सुनकर क्योंगजू को बहुत गुस्सा आता है, पर वो खुद को कंट्रोल करती है। क्योंगजू काफी उदास होकर घर आती है तो उसकी मॉम उससे पूछती है कि आखिर बात क्या है, पर वो अपनी मॉम को नहीं बताती है। जब उसका भतीजा आता है तो वो उसके साथ खेलने लगती है और उसने उसका सिर पकड़ा होता है। इससे क्योंगजू को याद आता है कि पार्किंग लॉट में लीगन ने उसका सिर पकड़ा था और उसको पीछे नहीं मुड़ने दे रहा था। उसको समझ आ जाता है कि लीगन को पता था कि डॉक्टर तई की गर्लफ्रेंड है। क्योंगजू रिसर्च का सारा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स सूटकेस में रखती है और डॉक्टर तई को देने हॉस्पिटल आती है। वो डॉक्टर तई के कैबिन में जाती है पर वो वहाँ पर नहीं होता है। क्योंगजू को वहाँ पर एक फाइल मिलती है जिससे उसको पता चल जाता है कि डॉक्टर तई ने लीगन के ऊपर कुछ टेस्ट किए थे। उसी वक्त वहाँ पर डॉक्टर तई आ जाता है तो वो उससे पूछने लगती है कि उसने ऐसा क्यों किया और क्या इस टेस्ट के बारे में उसने लीगन और उसकी फैमिली को बताया था। उसको पता चलता है कि उसने ये टेस्टिंग चोरी छुपे की थी। तो वो गुस्से में उसका कॉलर पकड़ लेती है और कहती है अगर इस टेस्टिंग की वजह से उसको कुछ हो जाता तो। क्योंगजू उसको रिसर्च के डॉक्यूमेंट्स नहीं देती और वहाँ से जाने लगती है। तो डॉक्टर तई कहता है लीगन ऑलरेडी डिस्चार्ज हो गया है तो तुम अब क्या ही कर लोगी। क्योंगजू के पास जो एफिल टावर वाला कीरिंग होता है उसको वो डस्टबिन में फेंक देती है और वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम सयान को देखते हैं, उसके लिए एक पार्सल आता है, उसमें उसका ब्रेसलेट होता है जिससे वो बहुत खुश हो जाती है। फिर हमें रीयूनियन वाले दिन का सीन दिखाया जाता है। उस रीयूनियन पार्टी में सयान भी आई थी और लिशिन भी आया था। लिशिन को देखकर सयान उसको रुकने को कहती है, पर लिशिन काफी डर जाता है तो वो वहाँ से भागने लगता है और अपनी गाड़ी में आकर बैठ जाता है। सयान वहाँ पर पहुंच जाती है और गाड़ी में बैठकर गुस्से में कहती है तुम मुझे डंप कर रहे हो। फिर वो लिशिन को किस करती है। रीयूनियन पर लीगन ने इन दोनों को ही किस करते हुए देखा था। इसका मतलब सयान लीगन की फर्स्ट लव है। लीगन अपनी गाड़ी में से कुछ सामान निकाल रहा होता है तो उसको रीयूनियन का इनविटेशन कार्ड मिलता है। वो कहता है इसी दिन मेरा एक्सीडेंट हुआ था, क्या मैं रीयूनियन पर गया था? वो याद करने की बहुत कोशिश करने लगता है। उस दिन सयान ने लीशिन को किस करने के बाद थप्पड़ मारा था और कहा था तुम क्या मुझसे ब्रेकअप करोगे, मैं तुमसे ब्रेकअप करती हूँ। उसकी बातें सुनकर लीशिन काफी शॉक्ड था। हमें पता चलता है कि सयान किसी को ढूंढ रही है और लीगन अपने घर पे वाइन पीते हुए बारिश देख रहा होता है, तभी कोई उसका डोरबेल बजाता है। लीगन दरवाजा खोलता है तो बाहर क्योंगजू होती है और वो भीगी हुई होती है। लीगन उसको अंदर आने को कहता है और उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो। तो क्योंगजू कहती है तुमने कहा था कि मैं तुम्हारी एजेंसी की टीम डॉक्टर हूँ, तो मुझे ये काम मंजूर है और आज से मैं तुम्हारे साथ ही रहने वाली हूँ, तो बताओ कि मेरा रूम कहाँ पर है। उसकी बातें सुनकर लीगन काफी शॉक्ड जाता है और यहीं पर एपिसोड नाइन खत्म हो जाता है। तो गाइज ये एपिसोड आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स के थ्रू जरूर बताइएगा। अगर मेरा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे के एपिसोड्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.